हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे चैनल पे। लास्ट टाइम हमने पढ़ा था अवनींद्रनाथ टैगोर, आज हमारा टॉपिक है एनएल बोस यानी नंदलाल बसु या बोस। ठीक है, तो आज हम स्टार्ट करेंगे और ये इसमें चित्र बहुत हैं, बहुत ज़्यादा चित्र हैं, इसलिए आपको जल्दी जल्दी राइट डाउन करना है, स्क्रीनशॉट लेना है और हमें लेसन ख़त्म करना है। Okay, we are start now. Nandlal Bose, ये किनके शिष्य थे ये भी आपको पता है, अवनींद्रनाथ टैगोर के। तो हम इनका सबसे पहले लिखेंगे जन्म। ओके, 1882 बिहार, बिहार के मुंगेर में। मृत्यु 1966। पिता श्री पूर्णचंद्र बोस या बसु। ओके, इनका शिक्षण कार्य, आ, इन्होंने शिक्षा कहाँ से ली? 30 वर्ष की आयु में इन्होंने arts college, Kolkata arts college में 30 वर्ष की आयु में कोलकाता आर्ट्स कॉलेज, ओके, में इन्होंने प्रवेश लिया। और तब वहां पे प्रिंसिपल कौन थे? प्रिंसिपल आपके थे ईवी हेवेल जी। ओके, और आपके वाइस प्रिंसिपल आपके अवनींद्रनाथ जी थे टैगोर। ये हो गया आपका इनका एजुकेशन। अब इन्होंने अध्यापन कार्य कहाँ किया? भाई वॉश टेक्निक के थे तो कला भवन, कला भवन में 1922 प्रिंसिपल नियुक्त हुए। प्रिंसिपल में यहाँ पे बहुत सारी बुक्स में ये भी लिखा है कि अध्यक्ष भी हैं, प्रमुख भी हैं, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग लर्न कर लीजिएगा। 1922 में प्रिंसिपल की पोस्ट, ठीक है, नियुक्त किए गए। और किसने किया था? रविंद्रनाथ जी ने।
अब हम आएंगे इनकी बुक्स में। बुक्स इनकी शिल्प कथा या चर्चा कह लीजिए। ओके, शिल्प नंबर टू, शिल्प कला रूपावली। इन्होंने डॉक्टर ए के स्वामी, यहाँ पे आप इंपॉर्टेंट करके लिख लीजिए या नोट, नोट लगा लीजिए। सबसे पहले इन्होंने संविधान की मूल प्रति का चित्रण कार्य किया। Number two, doctor Anand Kumar Swami, Swami के साथ मिलकर इन्होंने एक ग्रंथ लिखा था, उसका नाम है myths, myths and legend of Hindu and Buddhist. Okay, उसका इन्होंने चित्रण कार्य भी किया था, चित्रण कार्य, ठीक है। 1917 में इन्होंने गीत वितान के लिए भी चित्रण कार्य किया, चित्रण कार्य। ओके, प्रसिद्धि इनको किसमें मिली? इनको जैसे एक निक नेम दिया जाता है उसी तरीके से इनको मास्टर मोशाय, मास्टर मोशाय, it's Bengali, master मोशाय, शिव हस्त, शिव सिद्ध, कलाकार। एक्चुअली इन्होंने शिव जी को लेकर आ, इन्होंने बहुत सारी सीरीज बनाई थी, इसलिए इन्हें शिव, शिव सिद्ध कलाकार भी कहा जाता है। तो अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। बुक्स आपकी देखिए, ये शिल्प कला रूपावली पूछी गई है, संविधान की मूल प्रति का चित्रण किया है। आनंद कुमारी स्वामी के साथ मिलकर इन्होंने इस ग्रंथ में भी चित्रण कार्य किया है, उसके बाद ये प्रकाशित हुआ है। कलकत्ता आर्ट्स कॉलेज में एडमिशन लिया और एडमिशन के टाइम पे, उस टाइम पे इन्होंने महाश्वेता, महाश्वेता कोई चित्र बनाया था इन्होंने, जिसको दिखाकर इन्होंने इस कॉलेज में प्रवेश लिया था। ओके, इतने पॉइंट्स आपके क्लियर हो गए और I think this is a very short notes. अब हम आते हैं इनके चित्रों पर। सबसे पहले इनके माध्यम लिखेंगे हम कि इन, इन्होंने किस मीडियम में ज़्यादा वर्क किया है। तो ये आपको बहुत अच्छे से पता है कि भाई बंगाल के मतलब स्टूडेंट रहे हैं, तो इनका वॉश टेक्निक यानी आपका मीडियम या माध्यम जो भी आपको समझ में आए, माध्यम इनका lino, wash, dry point, ink और tempera. Tempera, lino, wash, this is the most important word. ठीक है, अब हम इनके चित्रों में आएंगे। आप स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा, अगर आप राइट डाउन नहीं कर पा रहे हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब इनके चित्रों की संख्या एक्चुअली बहुत है, तो हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लिखेंगे। सबसे पहले आप याद रखिएगा सती, ये 1907, ठीक है। चिता पर चढ़ती, चिता पर चढ़ती सती। एक्चुअली ये जो इनकी थी, ये इंडियन सोसाइटी ओरिएंटल आर्ट की तरफ से इनकी पहली प्रदर्शनी थी, उसमें इनमें इनको 500 रुपए का पुरस्कार दिया गया था, पुरस्कार। और आप ये समझिए कहाँ पे रिप्रेजेंट हुई, Indian society of oriental art. ये पता है आपको। इससे भी देखिए एक क्वेश्चन बना कि किसने इसको स्टैब्लिश किया था, गंगेंद्र नाथ जी ने 1907 में, यानी 1907 में। और इनकी ये प्रथम प्रदर्शनी थी, ठीक है, प्रथम प्रदर्शनी। तो ये इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट ये दो चित्र हैं, सती 1907, चिता पर चढ़ती सती, इन दोनों के लिए इनको पुरस्कार मिला था। अब इसमें आते हैं 1937, आ, इन्होंने हरिपुरा, पैनल के लिए चित्र। ये एक्चुअली 37 तो 38 भी हम कह सकते हैं। ओके, 1937 में फैजपुर अधिवेशन, अधिवेशन। अब इनके चित्रों की संख्या देखिए, ये तो ये आपके इंपॉर्टेंट हो गए, ये इसमें ग्राम्य जीवन है और हाँ इसमें आपका आ, किसान से रिलेटेड आपका जीवन, या मतलब तो टोटली आप ये समझिए कि ग्रामीण जनजीवन पर आधारित इन्होंने चित्र बनाए थे। 1930 डांडी कूच या यात्रा, ठीक। और चित्रों को लिखने के साथ साथ जब भी आप फ्री बैठे तो आप इन चित्रों को नेट पे ज़रूर सर्च करिए, क्योंकि उससे कहीं ना कहीं वो आपकी मेमोरी में स्टोर हो जाता है और मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी आप उसको इरेज कर लोगे, ठीक है। तो यहाँ पे अब इनके चित्र स्टार्ट होते हैं और भी। उमा का तप, शिव का विषपान, शतरंज खेलते कौरव व पांडव, महिषासुर मर्दिनी, ये सब चित्र देखिएगा, बहुत ही अच्छे चित्र बने हुए हैं। पद्मिनी व भीम सिंह, या भीम लिख लीजिए। मीराबाई का जीवन, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन अभी लास्ट टाइम पूछा गया था जो काफी विवादित भी रहा। मीराबाई का जीवन, घायल बकरी को ले जाते बुद्ध, बुद्ध की जगह आप बोस ओस करके भी याद कर सकते हैं। ओके, वर्षा में धुला कुणांक, दुर्गा, सरस्वती, वीणा वादनी, जलता हुआ देवदार या चीड़ का वृक्ष, राधा का विरह, दूल्हे की सवारी, नटीर पूजा। नटीर पूजा एक भित्ति चित्र है, ओके, भित्ति, जगई मगई, हल जोतता किसान, ठीक है। अब इनके भित्ति चित्रों में और भी हैं आपका ये बड़ौदा का कीर्ति मंदिर, ये आपके भित्ति चित्रों में आएंगे, ठीक है। और शांति निकेतन का कला भवन, ठीक है। ये आपके इतने ये चित्र हैं जिसमें कि आपको ये तो ये जो कुछ चित्र हैं, सती चिता पर चढ़ती, हरिपुरा, फैजपुर, उमा का तप, दांडी यात्रा, ये सब कॉमन है, ये तो आपको लर्न होने ही चाहिए। और प्लीज़ अगेन I said कि ये जो आपके ये जो चित्र हैं ये प्लीज़ आप इसको नेट में ज़रूर से ज़रूर सर्च करिए, तो शायद मतलब आपको इतना याद करने की नीड नहीं होगी, वो कहीं ना कहीं आप उसको जैसे ही आप देखोगे वैसे ही आपको याद आ जाएगा कि हाँ ये एन एल बोस के चित्र हैं। अब हम आते हैं इनके सम्मान में, ठीक है। सम्मान इनको 19, एक्चुअली इनको डीलिट की उपाधि बहुत जगह से मिली, कलकत्ता से मिली, बीएचयू से मिली, तो आप इसमें 1950 बीएचयू, ओके, डीलिट की उपाधि, ठीक है, 1952 में आपको मिली। विश्व भारती देता है देशकोत्रम द्वारा देशकोत्रम की उपाधि। इसको इन्वर्टेड कॉमा में कर लीजिए, अंडरलाइन कर लीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट 1954 आपका Indian government, okay, Padma Vibhushan, Padma Vibhushan by Indian government. अब देखिए इतने शॉर्ट तरीके से आपका ये एनएल बोस का ये जो चैप्टर है, डिस्कशन, डिस्क्रिप्शन सब खत्म होता है। और आप इसी तरीके से मन लगा के पढ़ाई करिए, नोट्स बनाइए और जब भी नोट्स बनाइए तो उसके बाद एक एक पेज आप ब्लैंक छोड़ दीजिए ताकि आपको कहीं से भी उस टॉपिक से रिलेटेड अगर कुछ भी क्वेश्चंस मिलते हैं, आंसर्स मिलते हैं तो उसको वन वर्ड में करके रखिए। क्योंकि कभी-कभी कैसा ऐसा होता है कि हमने कहीं पे भी कोई और बुक पढ़ी तो हमको उस टाइम पे एक नया क्वेश्चन मिला तो हम जब उसको पढ़ेंगे तो जैसे ही उसके पेज ब्लैंक पेज है हमने वहाँ पे राइट डाउन किया तो कभी ना कभी हमारी नज़र पड़ती, कभी ना कभी क्या जब हम ये टॉपिक डिस्कस करेंगे या लर्न करेंगे तो हम उस पेज को भी ज़रूर देखेंगे। इस तरीके से आपके क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे और एक टॉपिक से रिलेट करके आप समझिए कि कहीं ना कहीं अदर बुक से आप लेके चलेंगे तो 10-12 क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे। तो आज ये हमने Nandlal Bose पढ़ा जो कि हमारे एक फोर पिलर में से एक थे और फोर, फोर पिलर किसके थे? अवनींद्रनाथ टैगोर जी के, ठीक है। तो ये NL Bose most important chapter था और इनसे एक ना एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा। चैनल को लाइक करिए और इतने ही उत्साह से पढ़ते रहिए और वीडियोस को लाइक करिए, कमेंट्स करिए। Okay, till then bye, thank you.